मैं एक डान्सर हूँ हूँ और मैं चाई भी बेचता हूँ मेरे को कोई सरम नहीं है सबको लगता हुँ है कि ये चाई बेच रहा है इतना अच्छा डांस करता है ऐसा कोई बात नहीं है मेरा औबी थह बिजनस और डांस हम दोनों कर रहे हैं हमको मज़ा आरहा देखीं मेरे एडल जो है एक हम उसा पूर्झपर जो मनाु करता हैि उसल मुझा करते हैं. आप और जो कुछ ना उसे गर खना हैंर घी कुस एक उसकी हम भी करते हैं? बहुत बड़ा जिम्दारी भी है घर है परिवार है हर चीज है अभी चीज करना अभी मेरे को रिपस कोई कॉंटेंट नहीं है यूट्यूब के लिए यूट्यूब में अपना कॉंटेंट मांगता है जोसे लिए मैं आपने बारे नहीं में आज से कोई कॉंटेंट नहीं है इसलिए मैं अपना लाइफ के एक्सपिरियेंस बताऊंगा ताकि किसी को हेल्प हो सके जो क्रियेटर है जो डांसर है जो लाइफ में बहुत ज्यादा सोच रहे हैं मेरे पास अच्छा खासा एक्सपिरियेंस हो चुका इतना कुछ देखने के बाद तो मै जरूर आप लोग को बताऊंगा तो मैं चैनल को सब्क्राइब कीए और मैं क्या-क्या करता हूं और क्या-क्या नहीं करता हूं क्या-क्या जेला हूं क्या-क्या नहीं जेलता हूं सारा चीज बताऊं बने रहें व्लोग में मैं बच्पन से नानी घर में रहा हूं क्योंकि म मेरा जहां घर था कोडर्मा में, जहां मेरा मम्मी पापा रहते थे, वहां का महल सही नहीं था, कोई भी बच्चा वहां पे सही परिविरिस्च में नहीं रह सकता, इसलिए मेरा पापा मम्मी ने हमको भेज दिया नानी घर रामगड में, हम बच्पन से वहीं रहे हैं, मेरा मा मापापका कभी कमी नहीं होने दिया, हमको बच्चा से इतना बड़ा कर दिया, पढ़ाय लेखाया, मैरे में इतना टैलेंट है, तो बस वही लोग का देन है, जो भी संसकार है, बस वही लोग का देन है, बच्चपन से मापाप लोग का प्यार नहीं मिला, जो नानानी हमको त वही जब हम नोदेस साल क्या थे तब मेरे मम्मी छोड़के चली गई तो बच्चा थे बुरा लगा जो भी था लेकिन परना नानी हमको कभी मां का मतलब कमी ने होने दी मेरा मां मेरा नानी है और मतलब बुरा लगा कि मम्मी चली गए लेकिन फिर भी लाइफ तो रुकता नहीं है ना किसी का तो बस चलता गया चलता गया सारा चीज इसके बाद हम डान्स लाइन में पढ़ाई लिखाए में तो मन शुरू से से बना था हम जा करना किसे करना किसे करना दूर जा के बरक्शॉप लिए देली कॉलकत्ता मुंबई सबी जाके जगा जाकर सीखें हैं बहुत travel किये अधर उदर जाकर सीखें तहुए इतना भी हम डांस कर पाते हैं वो सब ठीक था देकिन अभी का जो मेरा life है पहले से experience तो travel कर कर के अच्छे-च्छे लोगों से बुरे-बुरे लोगों से मिल मिल के बहुत experiences हो चुका था क्या है कैसे है कौन किया कर सकता है कौन कितना हद तक गिर सकता है कितना अच्छा कर सकता है सारा चीज़ समझी गया थे देख के बता सकते है लेकिन अब भी का जो situation मेरा life का वो सही नहीं अब मेरे साथ ऐसा लिखा हुआ है या फिर कहीं पुराना जनम का क्या है मेरा पापूप है कि पिछला जनम में कुछ पापूप कर दिये थे का जो अभी हमको इतना जहलना पड़ रहा है लेकिन ऐसा सोचना भी मेरा गलत है हम इतना समझते कि जो इंसान खुद को ऐसा सोचता है कि हम अच्छे नहीं है हम सरापित है या theoretically हमको कुई कुछ कर दिया बोल दिया ऐसा हम नहीं मानते हैं हम ऐसा सोचते हैं कि तुम जैसा कर रहे हो वही शही है तुम अभी क्या है वह शही है कल क्या होगा हमको नहीं पता पहले जो हो गया वो हो गया, वो कभी बदल नहीं सकता इसलिए अभी को इंजॉय करओ मेरे भाई लोग क्योंकि हम भी आप यहीं चीज़ सीख रहे हैं क्योंकि अभी दो मंत पहले मेरे पापा भी हमको छोड़के चले गए मेरे मा थो मेरे चोड़ के चल कुझ थी ब OH, जअधा मेरे लिए सिच्वेशन घराब हो चुका है लेकिन मेरानि दादी और पुरना परिवार-अरे इस मेरा मम्मी पापर नहीं है अब जो आया है उसको जाना है इतना तो हमको पता है हम भी जाएंगे आप भी जाएएगा सबी को एक नएक दिन जाना है किसी को जल्दी जाना है किसी को थोड़ा लेट से लेकिन हमको नहीं पता कि हम कब तक जीएंगे इसलिए जब तक जीएंगे जो है मेरे पास हम उसी में जियेंगे पहले मेरा सपना ये था कि हमको ये लेना वो लेना है हमको ऐसे घुमना यहां घुमना वहां घुमना है हमको कार लेना है हमको घर चाहिए ये इतना पैसा चाहिए बहुत सोच सोच के श्ट्रगल करते थे कि हमको ये लेना था हम उस किसकारी के भी कोई फाइदा नहीं है कि क्या पता कि हम जो सोच रहे हैं वो पल भर में खतम हो जाया है कुछ भी हो सकता है हमको नहीं पता कि क्या होगा क्या नहीं होगा कुछ भी हो सकता है यह जान लो इसलिए कल क्या होगा और हम कल कितना कमाएंगे उससे हमको अब फर्क न हम अभी किसके साथ रहना चाहते हैं और मेरा लाइफ का सभसे स्पेसल परसलिंने मिरा नाigation वह ने रहते हैं मिया साथ हम अभी तक एफ इसा नहीं होते हैं जो भी है ना लाइफ कब कहां ले जाता है ना ये कहना बहुत जादा मुश्किल है गाइस तो बस मेरा कहना यही है कि अगर आप लोग भी ये सोचते हैं ना कि हम बहुत बूरे हैं हम कुछ कर नहीं पाएंगे लाइफ में या फिर हमको कोई वैल्यू नहीं दे रहा है हमसे कोई दोस्ती नहीं कर रहा है आपके पास कुछ भी ना हूँ लेकिन आप खुछ रहने का कुशिस करोगा जैसे मैं कुशिस कर रहा हूँ और मैं हूँ भी कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि सारा चीज चले जाना है दुनिया में सब चीज रह जाएगा कपड़ा, ये फोन फोन, बाइक जिस चीज कभी हमको जोरत रहता जो भी हमरे सब नरता कार लेंगे ये लेंगे, वो लेंगे, लंद लेंगे, फंद लेंगे सब चीज यही दुनिया में रह जाना है इंसान यहां से उटके खतम हो जानना भाई इंसान यहां पे नहीं रहेगा इसलिए इंसान का कदर करो सभी से प्यार करो एक दुसरे से प्यार करने का कुशिस करो और खुश रहने का कुशिस करो इस पल को जो अभी गुजर रहा है उसमें खुश रहने का कुशिस करो क्योंकि यही है reality आगे क्या है हम लोग को नहीं पता जो बीत गया है वो खतम अभी क्या है वही है reality तो बस real रहो भाई अभी क्या हो रहा हमारे साथ दिखावा में मत जियो ना कुछ दिखाव और जो दिखावा कर रहा है उससे भी दूर रहो बैस इंजोई करो इस लाइफ का और अपने आप से प्यार करो गाईज जैसे हम करते हैं और सपोर्ट करो भाई कोई बात नहीं है एक दिन मैं भी कुछ करूँगा लेकिन टेंशन लेके नहीं कि हाँ हम भी कुछ करेंगे हम इंजोई करते रहते हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है हम इंजोई करते करते अपना सपना भी पूरा करेंगे कोई टेंशन लेके नहीं वीडियो बन रहा है तो बन रहा है किजिएगा अपने दोस्तों लोग के पास और मेरा डान्स वीडियो भी आप लोग ने देखा होगा मेरा इंस्टाग्राम है हिपआप अंकित तो फॉलॉ किजिए मेरा डान्स को भी देखिये अगर अच्छा है तो अपरे सेट कीजिए लाइक कीजिए और मुझे फॉलॉ बढ़ने में follow back doon तो बाइ बाइ